क्या बिर्टन के आदम मुहमत के रिकॉर्ड तोड़ देंगे भारत के शिहाब चितूर बिर्टन के आदम ने 2022 में क्या है पैदल हज और शिहाब 2030 के लिए पैदल निकले हैं बेटन के आदम 6500 किलो मीटर चल कर मक्का गए थे और शिहाब 8600 किलो मीटर चल कर जा रहे हैं पैदल हज यात्रा पर निकले शिहाब को पैदल चलते हुए 80 से ज्यादा दिन हो गए हैं इस वक्त शिहाब राजस्थान के अजमेर को पार कर गए हैं और जल्दी वो पाकिस्तान पहुचेंगे शिहाब ने लगभग 3 महीने में 3000 किलो मीटर का पैदल सफर तै कर लिया है शिहाब पहले शक्स नहीं हैं जो एकनी लंबी पैदल हज यात्रा पर निकले हूँ इनसे पहले ये कारनामा बिर्टन के आदम मुहमद ने किया है बिर्टन के आदम मुहमद 2022 में पैदल हज करने गए थे बिर्टन के आदम मुहमद ने 11 महीने 26 दिन पैदल चल कर बिर्टन से मक्का 6500 किलो मीटर तक का सफर तै किया आदम रोजाना 18 किलोमीटर चलते थे उन्होंने 11 महिने में 11 देशों को पार किया 53 साल के आदम ने इस सफर के लिए एक हाथ से खीशने वाली गाड़ी भी बनाई थी वो गाड़ी को खीशते वे चलते थे इसी गाड़ी पे खाना बनाते थे और इसी पर सूते थे आदम जब नीजरलेंड को पार्क कर रहे थे तो उन्हें पुलिस ने रोक लिया था आदम 2022 का हज करने के लिए जब मक्का पहुचे तो उनका परिवार उनसे पहले ही सौधी अरब पहुच गया था आदम के परिवार ने वहाँ पहुच कर उनका स्वागत किया आदम ने 6500 किलोमेटर चल कर रिकॉर्ड बनाया था उनकी पैदल हज यात्रा को दुनिया बर की मीडिया ने कवर किया था अब शिहाब उनसे भी लंबे सफर पर निकले हैं शिहाब को 8600 किलोमेटर चलना होगा शिहाब हर दिन 25 से 30 किलोमेटर का सफर टै कर रहे हैं कहावा थे कि जब इरादे चटान से मजबूत हो तो मनजिल दूर नहीं होती बलकि हर मनजिल आसान होने लगती है शिहाब का कहना है कि उनकी इस यात्रा को लेकर उन्हें कई बार MBC के चकर लगाने पड़े क्योंकि वो कई देशों को पार करते वे सौधी अरेबिया पहुचेंगे शिहाब केरल के मलबपुरम के रहने वाले हैं और उनकी उम्र 29 साल है शिहाब की पैदल हज यात्रा को विदेश मंत्राले ने भी इजास्त दी हुई है फिलहाल शिहाब राजस्तान के अजमेर को पार कर गए है कहा जा रहा है कि 2023 में पैदल हज करके शिहाब बिक्टन के आदम का रिकॉर्ड तोर देंगे दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं अगर वीडियो पसंद आई होतों लाइक करें शेयर करें और आगे भी ऐसी नोनेजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जरूर प्रिस कर दे